नमस्कार दोस्तों, मैं rajpandey, आप देख रहे हैं Rcn News Today। आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर breakingnews के बारे में। अभी की latest update के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, न पक्ष न विपक्ष, वली निष्पक्ष। मेरा काम रहता कि आप तक सही जानकारी पहुंचाना, आपको गुमराह होने से बचाना। चुनाव के मुद्दे क्या हैं, भर्ती परीक्षाओं से संबंधित खबरें क्या हैं, या अन्य राज्यों की खबरें क्या हैं, आम जनता की खबरें क्या हैं, आपको किसी चैनल के माध्यम से देखने को मिले या ना मिले, लेकिन इस चैनल के माध्यम से आपको दिखाया जाता है। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल जाए। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक शेयर कर दें। अगर आप इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी प्रतिदिन चाहते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। सबसे पहले मैं बात करूंगा यूपी चुनाव 2022 को लेकर। देखिए, चुनाव का एक ऐसा दौर है जिसमें जनता अपनी सरकार बनाने में लगी हुई है, यानी कि जनता को जो सरकारें पसंद आती हैं, जो पार्टी पसंद आती है, उसी को वोट करती है। एक घटना मैं आपको बताना चाहता हूं जिसके संबंध में वीडियो भी अपलोड किया हूं। यहां पर देखिए लिखा हुआ है यूपी तक कैराना में बिना नंबर प्लेट के वाहन में ईवीएम मशीन मिली, सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे एसडीएम। कुछ लोग कहेंगे यह फर्जी खबर है, तो मैं आपको डेट भी दिखा देना चाहता हूं, पुरानी खबर नहीं है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है दस बजकर छप्पन मिनट यानी कि ग्यारह बजे रात की खबर है, दस February 2022। कहाँ की खबर है? कैराना की। और कैराना सबसे हॉट सीट मानी जा रही है। और इसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, जो घटना था उसका मैंने वीडियो भी अपलोड कर दिया है, वीडियो चैनल पर अपलोड है, अभी मैं सुबह ही अपलोड किया हूँ, उस वीडियो को जरूर देखिएगा। वास्तव में ईवीएम पकड़ी गई या नहीं, आखिरकार जिसकी लहर चल रही है, जिसकी लहर चल रही है, अगर उसी के शासनकाल में ईवीएम पकड़ी जाए तो आपको क्या लगता है, लहर चल रही है, आगे से चल रही है या पीछे चल रही है? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और ईवीएम क्यों पकड़ी जा रही है और एसडीएम वहां पर पहुंचे, एडीएम वहां पर पहुंचे, किस तरह के तर्क दे रहे हैं, उस पर भी आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगली खबर कि एक सौ पचास रुपये तक जाएगा पेट्रोल का भाव। सभी के जहन में सवाल है या खबर सही है या गलत है, तो मैं आपको बता दूं यह खबर पूर्णतः सही है। अभी मैं एक समाचार पत्र की कटिंग और दिखाऊंगा, उससे आपको साक्ष्य मिल जाएगा। आज की खबर है। सबसे पहले आइए जान लेते हैं बिहार की एक महत्वपूर्ण खबर के बारे में। नवई के तेरह लाख छात्रों के लिए डिजिटल कक्षा, पैंतालीस मिनट का वीडियो रहेगा किसी एक चैप्टर का। नए सत्र से छात्रों को मिलेगा फायदा। शिक्षकों का वीडियो तैयार करना शुरू हो चुका है। नए सत्र से इसका फायदा छात्रों को मिलेगा। मार्च तक सभी विषयों के सभी चैप्टर का वीडियो बनाकर तैयार कर लिया जाएगा। इसके बाद अप्रैल में सत्र शुरू होने पर वीडियो का लाभ मिल सकेगा।
यहाँ पर देखिए खबर साफ साफ लिखा हुआ है, चुनाव बाद आठ से नौ रुपये तक बढ़ सकते हैं पेट्रोल डीजल के दाम। यानी कि आपको 2022 में पेट्रोल के दाम कम से कम 120 रुपये से 130 रुपये होते नजर आएंगे। 2023 में या डेढ़ सौ रुपये तक जा सकता है। सच्चाई के साथ मैं आपको जानकारी दे रहा हूं, अगर विश्वास नहीं है तो इस खबर का आप पड़ताल कर लें। और मैं आपको बताना चाहता हूं, आप इंतज़ार कर लें, मार्च के बाद महंगाई बढ़ना शुरू हो जाएगा। एक और महत्वपूर्ण खबर है, जो यूपी को अपराध मुक्त रखे उसे वोट दें, ऐसा मोदी जी का कहना है। क्या उत्तर प्रदेश में अपराध वर्तमान में नहीं हो रहा है? आपको बताना चाहता हूं कि मंत्री टेनी के बेटे को 130 दिन बाद मिली बेल। इन्होंने क्या कांड किया था? लखनऊ हाईकोर्ट की सिंगल बेंच का फैसला है। प्रियंका गांधी और राकेश टिकैत ने उठाए सवाल, इनको जमानत मिल जा रही है। इन्होंने किसानों की हत्या की है, ऐसे आरोप लगे हैं, गाड़ी चढ़ाई ऐसे आरोप लगे हैं, इनको जमानत मिल रही है। लेकिन अभी यूपी टेट का पेपर लीक हो जाए, सी टेट का पेपर लीक हो जाए या किसी परीक्षा का पेपर लीक हो जाए, पकड़ा जाए तो उसको जमानत कोर्ट के द्वारा नहीं मिलता है, उसे भटकना पड़ता है। तो पेपर लीक होने पर बड़ी सजा, लेकिन किसानों को रौंदने पर कम सजा और इनको बेल भी मिल जाती है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो क्या यूपी में अपराध नहीं हो रहा है? यूपी अपराध मुक्त है? तो मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा कि आप किसे वोट करेंगे, किस मुद्दे पर वोट करेंगे, आपका क्या मुद्दा रहने वाला है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें, जिससे जनता को जानकारी मिल सके। अगली खबर की जांच पांच नहीं, विकास के मुद्दे पर हो राजनीति। मैं आपको बताना चाहता हूं, वर्तमान में जो चुनाव हो रहा है और जो सत्ताधारी हैं उनके द्वारा विकास पर बात नहीं किया जा रहा है। कितनी नौकरियां देंगे इसकी बात नहीं की गई। उन्होंने कहा कि विभागीय रिक्तियों को भरने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं, लेकिन किस तरह से भरेंगे? आउटसोर्सिंग से भरेंगे कि संविदा से भरेंगे कि परमानेंट करेंगे, कितनी लाख नौकरियां देंगे, इसका जिक्र नहीं किया गया। और मैं आपको बताना चाहता हूं, विकास के मुद्दे पर बात नहीं हो रहा है। गैंगस्टर, खालिस्तानी, पाकिस्तान, जिन्ना, अपराध मुक्त, इसी पर बात हो रहा है। एक बार भी नहीं कहा जा रहा कि हम इतने हॉस्पिटल बनाएंगे, इतनी कंपनियों को लाएंगे, इतना रोजगार देंगे, इस तरह से हम नौकरी देंगे, पारदर्शिता लाएंगे, हम सड़कें बनाएंगे, हम शौचालय को और बढ़ाएंगे। इस तरह की बात नहीं हो रही है। जिन्ना, ठोक दूंगा, चर्बी उतार दूंगा, गैंगस्टर, अपराध मुक्त, बताइए यही राजनीति होनी चाहिए? मूलभूत सुविधाओं पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। उसी के संबंध में यहाँ पर लिखा हुआ है कि जात पात नहीं, विकास के मुद्दे पर हो राजनीति। राजनीति पर हावी जात पात से बाहर आने की लोगों में चाह, अब नए राजनीतिक माहौल की उम्मीद कर रहे हैं आम मतदाता। रहे नए राजनीतिक माहौल की उम्मीद कर रहे हैं मतदाता। आप सोचिए, अगली अपडेट है कि यूपी करण कैराना ने बा, बाजी मारी नोएडा में रिकॉर्ड वोटिंग। तो यहाँ पर पूरा डाटा दिया गया, अभी मेरे द्वारा आपको बताया गया है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, खीरी हिंसा में गृह राज्य मंत्री के बेटे को जमानत, इनको तो मिलना तय था। सत्ता में है, सत्ता से बाहर भी नहीं हुए हैं, न इनको पार्टी द्वारा निकाला गया है और अभी से प्रधानमंत्री जी अपराध मुक्त की बात कर रहे हैं। जो गलती किया हो, जिसको सजा हुई हो, जिस पर चार्जशीट दाखिल हुआ हो, आप उसको अपने पार्टी में रखते हो, उसके बाद कहते हो अपराध मुक्त, उसके बाद कहते हो अपराध मुक्त। तो भाई आप में अगर कमी होगी तो दूसरा कैसे मानेगा कि आप अपराध मुक्त हो। अगली अपडेट है कि रिक्त पदों पर ओबीसी की नियुक्ति पर जवाब तलब। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला सुलझता हुआ नजर नहीं आ रहा है और न चुनाव के पहले सुलझेगा, चुनाव के बाद नई दिशा तय होगी। और मैं आपको बता दूँ, वर्तमान सरकार के द्वारा अड़सठ सौ पदों को भरने का ऐलान किया गया, लेकिन मामला फिर फंस गया। अब इसका समाधान कब तक होगा या कोर्ट पर निर्भर करता है। अगली खबर है कि नई सरकार में पूरी होगी प्रधानाचार्य 2013 की भर्ती, दोषियों को सजा मिली, न चयनित पद से हटे, न हुआ निस्तारण। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस चैनल के माध्यम से पहले भी आपको बताया गया था कि चुनाव के पहले कुछ नहीं होगा और जो बताया गया था वही आपके समक्ष है। एक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की खबर है, जल्दी भर्ती की मांग को लेकर हाईकोर्ट जाने के बाद प्रधानाचार्य भर्ती 2013 की प्रक्रिया जैसे कि तैसे पटरी पर तो आई, लेकिन शुरू में ऑनलाइन कराने में हुई त्रुटि और उसके बाद विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया में यह अटक गई। तो आपको 10 मार्च के बाद ही उम्मीद करनी चाहिए। अगली खबर आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा को लेकर है। आरआरबी एनटीपीसी भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों का संघर्ष जारी है। हाई पावर कमेटी सुनेगी रेलवे भर्ती के अभ्यर्थियों का दर्द। रेलवे बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। मैं आपको बताना चाहता हूं, कमेटी के सदस्य साढ़े ग्यारह से डेढ़ तक करेंगे बात। मैं आपको बताना चाहता हूं, जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको एक ही बात की उम्मीद है कि परिणाम में संशोधन होगा। और मैं आपको बता दूं, जब परिणाम में गड़बड़ी हुई है तो कमेटी की क्या ज़रूरत है। अगर परिणाम में गड़बड़ी हुई, जिस तरह से अभ्यर्थी बोल रहे उस तरह से कर दीजिए। उसके बाद सीबीटी टू की परीक्षा के बाद ही किसी का चयन होगा। तो आखिरकार इसके लिए कमेटी क्यों बनाई जा रही है और इसे लंबा खींचने का प्रयास क्यों किया जा रहा है? चलिए, मानता हूं कानूनी प्रक्रिया है, अपना रूल होता, अपना नियम होता है, लेकिन इसका समाधान क्या चुनाव से पहले हो पाएगा या चुनाव के बाद होगा? सभी के जहन में एक सवाल है। तो अभी आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोगों को जो करना है करिए, बात करिए, समस्या बताइए, उसके बाद आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा चुनाव के बाद क्या होगा।
देखिए यहाँ पर देखिए, जिस खबर की मैं बात कर रहा था, भोपाल दस दो दो हज़ार बाईस की खबर है, यानी कि 10 फरवरी की खबर है। चुनाव बाद आठ से नौ रुपए तक बढ़ सकते हैं पेट्रोल डीजल के दाम, यानी कि नई खबर है, कोई पुरानी खबर नहीं है। तो अभी आपको वेट करना पड़ेगा मार्च की बात का। अगर आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।